नमस्कार आप देख रही है महुआ खबार और आपके साथ मैं हूँ क्रांति सिंग देश में इस वक्त बजट को लेकर के चर्चाएं तेज और इसी बीच में प्रधान मंत्री द्वारा एक जो योजना लॉंच कर दी गई है उसको लेकर के चर्चा जारी है दरसल इस योजना बिजली बिखताना का नाम ऐसा है जिसको सुन करके आपके चेहरे पर भी खूशी आ जाएगी क्योंकि बिजली बिल का भुक्तपन तो आप लोग भी करते होगे और δहसलं प्रधान मंत्री ने विजली बिल भुक्तान के लिए कि योजना जो है वो लॉञच जनता को लाव मिलेगा जो आम जनता बिज्री बिल से परिशान है आपको तादिक इसमें एक ऐहम जानकारी भी जोड़ी गई है इस योजना के तहट जो है वह उन लोगों को फाइदा पहुचेगा जो सरकारी नौकरी में नहीं है साथ में उन लोगों को भी इसका फाइदा म मिल जाएगा आपको इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने ये भी सुलिष्ट किया है कि उन जनता को जो है इसका लाव बराबर मिले इसके लिए उन्होंने एक लिस्ट भी तयार करवाई है ताकि जो लोग गरीब है और उनके छट जो है वो बिल्कुल खाली है उस शट के ओपर सोलर पैनल लगा करके बिजली विल को और भी जादा कम कराया जाएगा और इसका अभ्यान राश्ट्री स्तर पर शुरू किया जाएगा शुरू कर दिया आपको बता दे की बजट से पहले यह जानकारी हम आपको इसलिए रहे हैं क्योंकि जानकारी जो है उस दिन सामने निकल कर कि आई जब राम मंदिर में प्रान प्रतिष्ठा के बाद जब प्रधान मंदिर मोधी वहां से बाहर निकले तो उन्होंने इस यूजना को लेकर के जो है बाते कहीं और इसको लांच कर दिया इसके होते ही हमने यह भी देखा कि जो आम जानता है वह काफी जादा खुश नजर आई अगर आप लोगोको इसके बारे में जानकारी नहीं थी तो आप लोग अभी के अभी जो है गूगल पर जाकर किसके बारे में सर्च करें इसके लिंक पर जाए उसके लिए apply कर सकते हैं और प्रिधान मंत्री के द्वारा जो है इस योजना को आप तक पहुचाया जाएगा और आपका भी बिजली बिल जो है कमाएगा क्योंकि आप लोग को पता है कि अभी ठंड का मौसम चल रहा है और ठंड के मौसम में कई सारी ऐसी चीज़े होती है घर में को यूज करने के बाद जो है बिजली बिल बढ़ ही जाता है चाहिए वो गीजर हो ही चरो और इस तरी के के अन्ने इलेक्ट्रोनिक अप्लाइंस तो सीधे तौर पर प्रिधान मंत्री नरींद्र मोधी की तरफ से इस योजना का लाब आपको भी मिल सकता है अगर आपने अ का बाद आपको भी मिल सकता है तो स्वावा कबर